वेल्कम तो अलंडामिक वर्ड उमीद को तो बेड़ा जब लोग खेरियत से होंगे तो स्ट्रेंट्स हम एक्सेस 6.3 का स्लूशन करने जा रहे हैं आज आज आपने बहुत धियान से इस एक्सेस को देखने हैं यहां पर जो हमने स्कुरूट करना है यहां पर जो हमने स्कुरूट करना है यह यहां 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 आप स्कुरूट करना है और आप स्कुरूट आप तभी फाइंड कर सेकेंगे जब उस टम का स्कुरूट बंद रहा होगा तो आप में देखना है यह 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 प्लस बी स्कुरूर की फॉर्म होनी चाहिए यहां यह माइनस बी स्कुरूर की फॉर्म होनी चाहिए अब देखें बेटा जी इस 4X स्कुरूर को हम लिख सकते है 2X whole square सब बिल्कुल लिखा जा सकते है और स्वार छी स्कुरूर इसे हम क्या लिख सकते है 3Y whole square देखें बेटा जी A square प्लस B square यह टम आपके पास यह आगी और यह इटम आपके पास यह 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 now middle term, तो स्वर्मेट स माइनस का साहिन है तो obviously यह indicate कर रहा है कि formula क्यों होगा, minus 2A into B, अब स्वर्मेट से गर मैं इस term को simplify करूँ, तो देखें 3 2s आ 6 and 6 2s 12, तो यह क्या रहा है, minus 12 x y जो exactly वही term है, जो हमें given थी, तो बेटाजी अब यह formula बंद रहा है that is a square plus b square minus 2ab and it is equals to a minus b whole square अब देखें बेटाजी क्योंकि आप square root find करना चाहरे हैं तो आप statement लिख लें hence यह आप यह भी लिख सकते हैं by taking square root तो बेटाजी यह क्या आजएगा इसको square root की form में convert कर लें 2x minus 3y square अब आप लोग जानते हैं students जो square है वो square root से क्या होजएगा cancer out होजएगा and we will have our answer and that is plus minus 2x minus 3y because students जब भी आपने square root find करना है plus minus का sign लाजमी यूज किया जाता है because positive का square भी वही number होता है और negative का square root भी negative का square भी same वही number है अब 4, 4 का square root find करें रहें सर वह आएगा plus minus 2 अब देखें plus 2 को 2 से multiply करें तो answer plus 4 आ रहा है और minus 2 को minus 2 से करें तो तब ही plus 4 ही answer आ रहा है so that is why ये plus minus का sign compulsory है इसको आप ignore नहीं कर सकते है अब हम move करते है students इसके third part की तरफ second part आप खुद से करेंगे अब third part में देखें students आपको given है 1 by 16x square plus 1 by 36y square minus 1 by 12xy सर ये fraction की form में आरा है तो अब देखें fraction की form में बेटाजी इससे आप लिख सकते है 1 by 4 x का square इससे बिलकु लिखा जा सकते है and similar students इस term को क्या लिखेंगे so इस को हम लिखेंगे 1 by 6y whole square तो सर ये a square ये b square तो students minus 2ab तो देखेंगे लिखेंगे बेटाजी minus 2 into a into b so 1 by 6y अगरम से नपिलिफा जाए तो 6 2s are 12 तो 1 by 12xy सेंगे वही तो रिखेंगे so students रिखेंगे लिखेंगे तो आपको रिखेंगे a square plus b square minus 2ab and we can write it in form of x over 4 minus y over 6 whole square because x1 से multiply रहाँ था बेटाजी क्या आजेगा वो x ही आजेगा so same strength इसे अब क्या करें इसे अब उस form में convert कर दें जो आप find करना चाहरे है so बेटाजी अब क्या लिखेंगे square root का sign x by 4 minus y by 6 whole square and obviously जब आप square root find कर लेंगे square root से cancel हो जएगा and we will have our answer and that is plus minus x by 4 minus y by 6 अब यहां से strength कुछ mostly जो हैं वो क्या करते हैं वो LCM लेकर उसको simplify कर लेते हैं अब कर लें ठीक है उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा but this is the answer आपने यहां तक उसको करकर छोड़ देना है अब हम स्मूफ कहते है question number 4 की तरफ अब यहां पर भी आपने identify करना है कि a square की term कौन सी है b square की कौन सी है और 2a b क्या किस term में आएगा so देखें बेटाजी 4 into a plus b whole square plus 9 into a minus b whole square अब देखें बेटाजी यह जो 4 into लिखा हुआ है इससे हम लिख सकते है 2 into a plus b whole square इससे लिखा जा सकते है अब देखें मेड़ाजी square जब दोना terms के साथ separate होगा basically 4 पर square नहीं है यहां पर तो इसलिए 4 काम ने किसका square लिख दिया 2 का अब स्मूफ जब 2 का square आप सेपरेट के रहेंगे तो 4 बन जएगा और a plus b का square इससे हम लिख सकते है 3 into a minus b whole square इस केस में भी उसी तरह से because 9 पर square नहीं था और 9 को मैं क्योंकि ब्रैकेट के अंदर नहीं आया हूँ तो वो किसका square हो गया वो थी का square बनेगा and same minus 2 into a तो बड़ेजी वो क्या है 2 into a plus b into b इससे and that is 3 into a minus b अब अब इससे गराब multiply कर ले है तो तो थी के थी तो जएगा and 6 जएगा and 6 जएगा 12 a plus b into a minus b आप लोग जानते है अड़सा formula and that is a square minus b इसको तो exactly यह वो ही टम बन जएगी अब यह formula बनेए that is a square plus b square minus 2ab and that is equals to 2a minus b whole square तो तो इसको as it is solve कर ले है इसको simplify कर ले है तो देखें मारे जब आप simplify करेंगे तो यह क्या जगा आपके पस 2a plus 2b minus 3a plus 3b whole square तो देखेंगे इसको as it is so that is students 2b plus 3b it will be 5b 2a minus 3a तो स्कोरर्णस minus a तो अगें है तो यह square ki form में ही so students अब convert कर लेंगे अब square root के अंदर लिखेंगे so hence square root of 5b minus a whole square so बेटाजी obviously आप square root finding करेंगे answer will be plus minus 5b minus a so that's it बेटाजी this is your part number 4 अब हम आप मुव करेंगे इस वाँ पार नुबर 7 के दरफ so बेखेंगे part number 5 आप इसली इसल्फ करेंगे वो फ्रक्शन में आ रहा है numerator को आपने separately solve करना है denominator को आपने separately solve करना है 607 exactly एक जैसे है so इसली मैंने question number 7 चूज किया आपके लिए 607 में से other questions 7 में हमारे पास कोई भी exactly term नहीं बंद रही कोई भी square कोई भी a plus b square नहीं आ रहा और यहां पर bracket में fractions आ रही है तो शुर्स हम क्या करेंगे हम जो least power will be term इसको let कर लेंगे equals to a variable so यहां पर आपने let करना है let y equals to x plus one over x so हमने इस factor को let कर लिया कि यह y की equal है हम substitution करना चाहरे हम change करेंगे अधर के मैं यहां तो आप y पूट कर सकते हैं सर यहां पर क्या पूट करेंगे हमारे पास x square plus one over x square की value नहीं है तो हम fine कह लेते हैं वो fine कैसी होगी squaring on both sides तो शुर्स आप क्या करेंगे आप दोनों sides पर square करेंगे तो शुर्स it will be y square equals to x plus one over x whole square अब देके शुर्स यह आजेगा y square और यह आपके पास आएगा a square plus b square plus two a into b अब शुर्स यह x और यह x क्या हो गया cancer out क्योंकि वो opposite fractions में आ रहा है शुर्स इट विल बी y square equals to x square plus one over x square plus two अब देखें बाटाजी आपने substitution करनी है x square plus one over x square की players पर आपको यह वाली उख्वाइड तो obviously two set पर क्या हो जाएगा minus हो जाएगा so sir we will write y square minus two equals to x square plus one over x square अब देखें बाटाजी हमारे पास substitution करने के लिए इसकी value भी आ चुकी भी है और इसको भी हम लेक्ट कहर चुके हुए है अब हम हमारी जो main equation है उसमें यह जो substitutional values नहीं यह जो हमने two y square minus two whole square so minus four into the limit is common violet किया था तो y से replace कर दें so plus 12 as it is अब यह वही terms है जो हमने find out की थी अब श्राइब साब इसको solve करने है तो देखें बाटाजी a minus b square so again formula and that is a square plus b square minus two a into b और बेटाजी आजाएगा यह minus four square plus 12 इसको अगर अब फर्दर simplify करें तो यह y to power four plus four minus four y square श्राइब से भी minus four y square और यह plus 12 अब देखें आपको पस वाइरस तो पाफोर एक single term है तो वाइरस उपाफोर लिख लें minus four y square minus four y square so it will be minus eight y square and four plus 12 it will be sixteen अब यह आपके पास simplified term आचुकी वी अब इसको आप further solve करेंगे देखें बाटाजी y4 को अब क्या लिख सकते हैं से इसको हम लिख सकते हैं y square का square जो भी आपने उपर लिखा था अब इस sixteen को अब क्या लिखेंगे से इसको हम लिखेंगे four ka square so देखें students a square plus b square minus two a into b तो students इसका formula बन गया that is formula of a minus b whole square so that is a minus b whole square अब students आपने क्या करना है अब आपने इसका square root लेना है तो बेड़ाजी आप क्या लिखेंगे hence और इसको आप square root form में लिखेंगे and that is y square minus four whole square और obviously बेड़ाजी आप इसका square root लेंगे तो क्या जाएगा आपके पास that will be plus minus y square minus four अब यहाँ पर students y को आपने replace कर देना है जो value आपने let की थे answer that value is x plus 1 over x square so students answer will be plus minus x plus 1 over x whole square minus four so that is it बेड़ाजी this is the square root of your given time की थोड़ा से complex था थोड़ा से technical ज़रूर था but tough नहीं था so students आपने इसको solve करने है and same इसका जो previous part है वो ऐसे ही होगा अब आप students move करते हैं question number 9 की तरफ अब देखें बेड़ाजी 8 औ 9 दोनों एक ही चीज़ पर बेस करते है तो मैंने जो चूज किया that is 9 अब 9 में आपके पास तीन टरम्स है जो मिल्टीप्ला हो रही है और students ये तीनों टरम्स आपकी मिटनम ब्रेक भी हो रही है तो आपने क्या करने हैं अब इन तरम्स को मिटनम ब्रेक करने है तो मेटनी फर्स्ट हम देखें 7 इंटि 1 तो इस आफेक्टर के बनेंगे और आपको चाहिए 8 तो आपको फेक्टर के चाहिए तो आपको फेक्टर दो चाहिए तो इस्टुर्ण्स वह 7 और 1 होंगे तो फैक्टिर हम यूस करेंगे वो 3 और 2 होंगे तो बेटाजी 2x स्क्वेर माइनस 3x प्लस 2x माइनस 3 and similar difference last time 21 into 2 तो बेटाजी that is 42 11 required है तो फैक्टर फैक्टर 14 और 3 होंगे और 14 के सब प्लस यूस किया जाएगा क्योंकि greater value के साथ क्या आ रहा है प्लस आ रहा है 14x minus 3x and same minus 21 अब बेटाजी देखें जो terms common आ रही है आपकी इसमें से आप x common ले सकते हैं तो क्या आ जाएगा x plus 7 आ जाएगा बेटाजी कुछ भी common नहीं है तो 1 common है तो ये भी क्या आ गया x plus 7 आ गया इन टम्स में से आप क्या common ले सकते हैं that is x बेटाजी आएगा 2x minus 3 कुछ भी common नहीं है तो 1 common है बेटाजी अगया 2x minus 3 इन टम्स में से देखें students अब 2x common ले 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 तो ये आजाएगा आपके पास x plus 7 and again minus 3 common लेंगे तो students ये क्या आजाएगा x plus 7 so that's it अब इसको factors की फॉर्म में लिखेंगे तो बेटाजी आपके पास आएगा x plus 7 into x plus 1 similarly students यहाँ पर x plus 1 into 2x minus 3 और लास्ट रम के factors again x plus 7 and 2x minus 3 अगरा बेटाज ध्यान से देखें x plus 7 x plus 7 इसको हम लेख सकते हैं x plus 7 का square इसको बिलकुल लिखा जा सकते है similarly students x plus 1 x plus 1 तो sir यह भी क्या हो जाएगा x plus 1 का square हो जाएगा and students 2x minus 3 2x minus 3 तो sir इसको भी हम 2x minus 3 का square लिख लेएगे तो बटे जी तिनों टम्स देखें आपके पास square की form में आ गही है अब हम क्योंके square find करना चाह रहे है तो obviously इसको हम convert कर लेंगे उस form में so we can write square root of x plus 7 whole square x plus 1 whole square and 2x minus 3 whole square अब next आपड़े जाएगा जानते है square root find के रहे हैं तो obviously जिन टम्स पर square आ रहा है वो cancel out हो जाएँगी and we will use the sign of plus minus so students answer will be plus minus x plus 7 into x plus 1 into 2x minus 3 so this is it beta ji this is your question number 1 question number 1 में क्या था सर square root by using factorization so students हम ने उसके part solve की hope so आप को समझ आ गया होगा अब हम मुफ करते है एक question number 2 की तरफ question number 2 में ही students square root ही find करना आपने but in a different way question number 2 में हो कह रहा है use division method to find the square root अब यहां पर beta ji हम method use करेंगे that is the division method so students division method आपको obviously आना चाहिए यहां पर हम सेम वही steps perform करेंगे but in polynomials so देखें बड़ा जी सब से पहले हम इसको लिखर convert करेंगे division form में आपको पर सो टर्म में that is 4x square plus 12xy plus 9y square plus 16x plus 24y plus 16 so students वही method सबसे पहले हमने first term को eliminate करना होता है तो देखें बड़ाजी first term हम के पास 4x square तो बड़ाजी हम किस term को किस से multiply करेंगे हैं कि हमारे पास 4x square आजे so that is 2x so students अगर हम 2x को 2x से multiply करते हैं तो क्या हैगा sir 4x square आजेगा और obviously आपने इसका sign change करना है तो ये term तो cancel out होगी and the remaining terms are 12xy plus 9y square plus 16x plus 24y plus 16 and obviously बड़ाजी यहाँ पर जो term होती है उसका double हम नीचे लिखते हैं तो देखें सबसें 2x का जो double होगा that will be 4x अब शुर्ण समय पास 4x already है 4x को हम किस से multiply करेंगे 12xy आजे so that term is 3y plus 3y तो शुर्ण प्लस 3y आप लिखेंगे यहाँ पर भी और वो यहाँ पर भी आएगा अब 3y इन दोनों से multiply होगा तो देखें बटे जब 3y आप इस term से multiply करेंगे it will be 12xy और 3y बेटे जब इस से multiply होगा तो शुर्ण से क्या आजेगा तो यहाँ आजेगा 9y स्क्वेर अब आप लोग जानते हैं साइन चेंज होँगे तो यह प्लस है माइनस होजएगा यह भी माइनस होजएगा तो शुर्ण से टम्स कैंसल आउट और जो रिमेरिंग टम्स हैं दोस विल बी 16x प्लस 24y प्लस 16 एंस से गें जो सेकेंड टम है उसको डबल कहले तो बेटे जी आएगा आपके पास 4x प्लस 3y अब देखें बेटे जी 4x को हम किस से multiply करें कि हमारे पास 16x है तो simply sir इस सब 4 4 से ही multiply करने है तो देखें श्रॉंस 4x 16x 4x 3 is a sorry इसको आपने डबल करना था तो बेटे जी आजेगा आपके पास 6y तो 6x 4s श्रॉंस it will be 24y and 4x 4s 16 तो श्रॉंस अगें आप क्या करेंगे साइन चेंज करेंगे प्लस और माइनस होजएगा यह भी माइनस और यह भी माइनस और अब देखें तो यह तीनों टर्म्स आपकी cancel out हो रही है and we will have our remainder which is equal to 0 तो श्रॉंस आंसर इस 2x प्लस 3y प्लस 4 तो आपके पास जो find करके आंसर है श्रॉंस that is 2x प्लस 3y प्लस 4 that is the square root of your given term अब आप मूव करते हैं इसके next part की तरह श्रॉंस पार नमबर 4 देखें तो बड़े जी अगीन इसे आप convert कहले square root की form में अब श्रॉंस यहाँ पर अगर आप terms देखें तो आपको given a 4 plus 25x square minus 12x minus 24x cube plus 16 x is to power 4 तो बड़े जी यहाँ पर मैं terms को rearrange कर रहाँ in order form ठीक है highest power आपके पास 4 है तो बड़े 16x is to power 4 में पहले लिख रहाँ then minus 24x cube plus 25x square minus 12x and then last per constant which is 4 अब देके श्रॉंस 16x is to power 4 उस term को हम किस से multiply करने के मारे पास 16x4 so that is a very simple question 4x को और को multiply करने 4x square से so देखें बड़े जी 4x square जब multiply होगा 4x square से so answer will be 16x is to power 4 obviously बड़े जी आट sign change होंगे और sign change होने के बाद यह term आपकी cancel out हो जाएगी और remaining terms होंगे 24x cube plus 25x square minus 12x plus 4 अब श्रॉंस आप जानते हैं यह जो term है उसका हम डबल लिखते हैं तो बेटाजी 4x square के डबल किया होगा that is 8x square because power कभी डबल नहीं होती है अब देखें आपके पास 8x square है अब देखें आपके आपके पास जो first time है that is minus 24x cube तो बेटाजी 8x square हम किससे multiply करें कि minus 24x cube आजे so that is minus 3x तो श्रॉंस system को आपने किससे multiply करना है minus 3x है तो बेटाजी जब minus 3x है करेंगे तो यह आएगा आपके पास minus 24x cube और यह multiply होगे बेटाजी आजेगा 9x square so again students sign change होँगे बेटाजी यह minus है plus होजेगा यह plus है minus होजेगा and we know that in terms की cancellation होजेगी तो देखें students 25 minus 9 so it will be 16x square minus 12x plus 4 और श्रॉंस in terms को मैं as it is लिख रहा हूँ 8x square obviously second term का double करेंगे तो यह minus 6x हाजेगा अब बेटाजी एगें first time cancel करेंगे तो 8x square को किससे multiply करें कि आपके पास 16x square है so that is simple 2 तो बेटाजी इसको जब आप 2 से multiply करेंगे तो यह आज यह का 16x square minus 12x plus 4 and students we all know that sign change करेंगे तो बेटाजी यह sign change कर दिया है अब अगर अगर अब सब तरम को देखें students same with opposite signs तो यह cancel out हो जाएंगी and we will have our answer in the form of square root and students that answer is 4x square minus 3x plus 2 तो students ही यह given term का क्या है square root है और obviously plus minus का sign आप लोग यूस करेंगे so that's it from this part students अब हम सके last part के तब मूफ करते हैं and that's a very important question क्योंके students उसमें एक fraction आ रही है अब अब इस सबसे पहले दोगे हैं आपने convert करना है इसको in form of square root तो देखें students इसे आपके लिखेंगे x square over y square minus 10 x over y plus 27 minus 10 y over x plus y square over x square so students first term that is x square over y square किस सम को किस से multiply के रहे हैं कि हमारे आपास x square over y square आजे so that is simple x over y x over y को आप x over y से multiply के आज़ें तो जो term आएगी that will be x square over y square obviously students terms के sign change हो जाएगे और यह term cancel out हो जाएगी and remaining terms will be minus 10 x over y plus 27 minus 10 y over x x plus y square over x square और obviously बेटाजी यह term को आप डबल करके लिखेंगे तो यह आपके पास आज़ेगा 2 x y now students 2 x over y सब किस से multiply के रहे हैं कि आपके पास minus 10 over x y so that is simple minus 5 so students minus 5 से जो आप multiply करेंगे तो यह minus 10 x over 5 आजएगा और students minus 5 minus 5 से जो बेटाजी it will be plus 25 obviously बेटाजी इन terms के भी आप क्या करेंगे sir sign change करेंगे यह plus है और यह minus हो जाएग students same terms with opposite sign cancel out हो जाएगी और remaining terms के जो आप simplify करेंगे so it will be 2 minus 10 y over x plus y square over x square so देखें बेटाजी second term को आपने डबल करना है so 2 x over y minus 10 इसको आप किस से multiply करेंगे कि आपको बास simple 2 आजए तो बेटाजी और इसका reciprocal से and that will be y over x तो बेटाजी इसको y over x से multiply करेंगे तो देखेंगे जब आप y over x से multiply करेंगे स्ट्राजी तो यह simple आपके पास 2 आजएगा स्ट्राजी अब यह term multiply होगी it will be minus 10 y over x जब इससे multiply करेंगे तो यह y square over x square आएगा obviously आपने क्या करना है आपने sign change करने है sign change करते हैं terms क्या हो जनेगी आपकी cancel out and remainder will be 0 so students after solving this final answer will be plus minus x over y minus 5 plus y over x क्योंके students square उर था स्ट्राज आएगा So, that's it Badaji, this is it from today's lecture insular, see you next time till then take care and Allah Hafez